हेलो गाइस, तो आज मेरा वीकली स्किन केयर रूटीन का एक्सफोलिएशन डे था और मैंने जस्ट अभी केमिकल एक्सफोलिएशन किया है। तो मैंने सोचा कि जब मैं केमिकल एक्सफोलिएशन या केमिकल पील कर ही रही हूँ तो आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ कि इसका सही तरीका क्या होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग केमिकल पील तो लगाते हैं लेकिन उसका सही तरीका उनको पता नहीं होता है, जिससे उनको अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो चलो let's get started. First step क्या रहता है, सबसे पहले केमिकल पील करने से पहले हमें करना होता है फेस को क्लीन। और यहाँ पे मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ सुगंधा का squalane cleansing oil. Cleansing oil जो है उसको इस्तेमाल करने से होता क्या है कि जो भी डर्ट, इम्प्योरिटीज़ जो है, मेकअप है, वो मेल्ट हो जाता है और हमारे पोर्स जो है अनक्लॉग हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं सुगंधा का क्लिनजिंग ऑयल यूज़ कर रही हूँ जो बहुत लाइट वेट है और बहुत अच्छे से मेकअप को रिमूव करता है। इसकी फुल रिव्यू वीडियो अलग से आएगी जिसमें मैं इस प्रोडक्ट के गुड एंड बैड पॉइंट आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि इस तरीके से मैं थ्री और फोर पंप का यूज़ करती हूँ और अपने फेस पे इस ऑयल को अप्लाई कर लेती हूँ। फिर अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए इसको मसाज करती हूँ ताकि जो भी मेरे फेस पे डर्ट है, इम्प्योरिटीज़ है, इवन सनस्क्रीन है, वो मेल्ट हो जाए और फिर अच्छे से रिमूव हो जाए। अभी मैं आपको बता देती हूँ, अभी मैंने जस्ट सनस्क्रीन ही लगाया है दिन में एंड मॉइस्चराइज़र, कोई भी मेकअप नहीं लगाया जैसा कि आपको दिख ही रहा है। तो अभी मैं अच्छे से फेस को मसाज कर लेती हूँ और उसके बाद मैं नॉर्मल वाटर से इसको वॉश कर लूँगी। एक्चुअली केमिकल पील मैं काफ़ी टाइम से कर रही हूँ जिससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मुझे मिल रहे हैं और साथ ही साथ में कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं मिल रहा है। पहले क्या होता था, केमिकल पील मैं पहले भी की हुई हूँ लेकिन उस टाइम मुझे सही तरीका पता नहीं था केमिकल पील करने का, जिससे क्या होता था रेडनेस हो जाती थी, इरिटेशन हो जाती थी और मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा अगले दिन जो है बम्पी सी हो जाती थी। लेकिन रही सही तरीके से यूज़ करने से मेरी स्किन काफ़ी क्लियर और ग्लोइंग हो गई है। तो फेस को अच्छे से वॉश करने के बाद चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की और नेक्स्ट स्टेप है अपने फेस को दोबारा से वॉश करना with the help of face wash. तो यहाँ पे मैं सिंपल का फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी ब्रांड का कीजिए, लेकिन मेक श्योर केमिकल एक्सफोलिएशन करने से पहले आपका फेस वॉश एकदम जेंटल होना चाहिए, बिल्कुल भी हार्श नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी उसमें कोई एक्टिव्स नहीं होने चाहिए लाइक सैलिसिलिक एसिड। तो ये मैं सिंपल का प्योरीफाइंग जेल वॉश यूज़ कर रही हूँ जो बहुत लाइट वेट है, बहुत ही ज़्यादा जेंटल है। हाथ पे इसको अच्छे से मसाज करूँगी और उसके बाद अपने फेस पे अप्लाई करके इसको वन मिनट के लिए अच्छे से मसाज करूँगी ताकि जो भी रेजिड्यू बच गया है, डर्ट बच गई है, वो इससे निकल जाए। जैसे कि आपको दिख रहा है कि कितना ज़्यादा जेंटल है क्योंकि इसमें सल्फेट भी नहीं है, इसलिए कोई झाग भी नहीं बन रहा, लेकिन ये हमारे पोर्स को बहुत अच्छे से क्लीन करता है और ये मेरा one of the favourite face wash है। तो definitely you can give it a try. इसके अलावा मैं सेटाफिल का जेंटल फेस वॉश भी मुझे काफ़ी पसंद है और मैं उसको भी यूज़ कर लेती हूँ, लेकिन फ़िलहाल मैं सिंपल का ही यूज़ कर रही हूँ। इसी की मैंने हर वैरायटी यूज़ की हुई है।
इसका विटामिन सी का भी वर्जन आता है, तो अगर आप केमिकल एक्सफोलिएशन करने वाले हो तो उसका यूज़ मत करें। तो फेस को अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ टिश्यू का टू ड्राई माई फेस। अच्छा, मैं आपको एक बात बता देती हूँ, स्पेशली फॉर chemical peeling आप टावल का इस्तेमाल ना करें फेस को ड्राई करने के लिए, क्योंकि टावल में भी थोड़े बहुत जर्म्स तो होते ही हैं अगर आपका टावल क्लीन भी है तो। तो इस तरीके का आप टिश्यू ले लो और उससे अपने फेस को अच्छे से पैट ड्राई करो। अच्छे से फेस को पैट ड्राई करने के बाद बढ़ते हैं अपने थर्ड स्टेप की ओर, और थर्ड स्टेप है यूज़ ऑफ टोनर। तो यहाँ पे आपको इस्तेमाल करना है किसी भी टोनर का, प्रेफरेबली अगर वो ग्रीन टी टोनर हो तो। तो यहाँ मैं प्लम का ग्रीन टी टोनर इस्तेमाल कर रही हूँ। ये स्टेप सेंसिटिव स्किन वाले लोगों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है chemical peeling करने से पहले। इसके दो फायदे हैं। एक तो क्या होता है, अभी भी अगर आपके स्किन पे कोई रेजिड्यू, कोई डर्ट बच गई है तो ये थर्ड स्टेप ऑफ क्लिनजिंग की तरह काम करेगा और उस रेजिड्यू, उस डर्ट को, इस इम्प्योरिटीज़ को रिमूव करेगा। साथ ही साथ ही हमारी स्किन पे एक थिन लेयर जो है बना देता है which is of anti inflammatory. तो जो आपको chemical peeling से इरिटेशन होने वाली है वो भी नहीं होगी, लेकिन इफेक्ट्स आपको अच्छे मिलेंगे। तो ये जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट स्टेप है, स्पेशली अगर आपकी सेंसिटिव स्किन टाइप है उसके लिए। तो पहले मैं इस स्टेप को फॉलो नहीं करती थी, लेकिन जब से मैं इसको फॉलो कर रही हूँ मेरी स्किन जस्ट ग्लो करती है। इसके अलावा कोई भी जो है साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। तो उसके बाद इस टोनर को होने देंगे नेचुरली ड्राई कम्प्लीटली, क्योंकि जब भी हम chemical peeling लगाते हैं वो हमें एकदम ड्राई स्किन पे लगानी होती है to get the maximum benefits. और जब भी आप chemical peeling का इस्तेमाल करें, अगर आप बिगनर्स हैं तो बिल्कुल लो परसेंटेज की पील इस्तेमाल करें। इस वीडियो में जो मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ वो ऑर्डिनरी की पील इस्तेमाल करने वाली हूँ, जो कि बिल्कुल हाई परसेंटेज है, बिगनर्स के लिए बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरीके का ये पील है जो दिखाई दे रहा है। तो चलो अब हम इसको लगाना शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप बिगनर्स हैं तो मैं फिर से बोल रही हूँ, इसका पैच टेस्ट ज़रूर से कर लें, डायरेक्टली अपने पूरे फेस पे इसको अप्लाई ना करें, इससे आपको जो है काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन हो सकती है। तो मैं इस तरीके से तीन पंप जो है इसके इस्तेमाल करती हूँ, दो अपने चीक्स पे और एक फोरहेड पे पहले, और फिर फिंगर्स की हेल्प से इसको हल्के से एक थिन लेयर में स्प्रेड कर देती हूँ, जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। तो मैं कवर करती हूँ एंटायरली अपने चीक्स एरिया को और उसके साथ साथ जो नोज़ के साइड्स को भी एंड आईज़ की साइड्स के तरफ लेके जाती हूँ। तो एक बिल्कुल एक थिन लेयर अप्लाई करती हूँ, बिल्कुल भी थिक लेयर अप्लाई नहीं करती। chemical peeling लगाते टाइम जो आपको याद रखना है वो ये याद रखना है कि आपको बिल्कुल आईज़ के पास chemical peeling नहीं लगाना है, बिल्कुल लिप्स के अराउंड chemical peeling नहीं लगाना है और नोज़ की एजिस के पास chemical peeling नहीं लगाना है।
क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, हमारी स्किन सेंसिटिव हो जाती है, पतली होती है, तो वहाँ पे रिएक्शन काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। तो आईज़ के अराउंड अवॉइड करें एंड माउथ के अराउंड बिल्कुल लिप्स के पास जो एरिया है उसको तो अवॉइड करें। यहाँ पे मेरा चिन एरिया बचता है तो इसलिए मैं छोटा सा ड्रॉप लेके अपने चिन एरिया पे भी स्प्रेड कर लूँगी। लेकिन आप यहाँ पे देखेंगे मैं बिल्कुल लिप्स के पास इसको लेके नहीं जाऊँगी, इसको थोड़ा दूर ही रखूँगी, जैसे कि आप यहाँ इस वीडियो में देख रहे हैं। तो इस तरीके से मैंने अपने पूरे फेस पे एक थिन लेयर अप्लाई कर लिया है इस केमिकल पील का। ऐसा ही आपको करना है। तो अब मैं वेट करूँगी टेन मिनट्स के लिए, तब तक पील अपना काम करेगी और तब तक मैं क्या करूँगी वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो जब तक पील अपना काम कर रही है मैं अपने लिप्स को भी एक्सफोलिएट करूँगी ताकि मेरा पूरा फेस जो है वो आज के दिन एक्सफोलिएट हो जाए। तो यहाँ पे मैं ऑर्गेनिक जो है लिप स्क्रब का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ किया है। ये बहुत ज़्यादा स्मूथ है और बहुत अच्छे से लिप्स को स्क्रब करता है। तो आप कोई सा भी जो है वो लिप स्क्रब यूज़ कर सकते हो, इवन आप घर पे भी बना सकते हो। D I Y lip scrubs are the best. कैसे बनाना है, शुगर चाहिए, कॉफ़ी चाहिए। शुगर और कॉफ़ी का स्क्रब बहुत अच्छा है या शुगर और कोकोनट ऑयल का स्क्रब बहुत अच्छा है। तो जैसे भी आप करो, लेकिन आप डेफिनेटली करो। तो यहाँ पे मैं जब तक ये मेरा केमिकल पील काम कर रहा है तब तक मैं क्या करूँगी, लिप्स को अच्छे से स्क्रब कर लूँगी for good five to ten minutes. तो जितना भी मेरा मन करता है उतनी देर के लिए मैं अपने लिप्स को अच्छे से स्क्रब कर लेती हूँ, अच्छे से मसाज कर लेती हूँ, एक्सफोलिएट कर लेती हूँ। तो अभी मैं आपको लिप्स को अच्छे से स्क्रब करके दिखाती हूँ। यहाँ मैंने लिप्स को अच्छे से स्क्रब कर लिया है कोई सात आठ मिनट के लिए। तो अब मैं कॉटन पैड की हेल्प से इसको रिमूव कर रही हूँ। अच्छे से इसको सारे प्रोडक्ट को मैं रिमूव कर लूँगी। And already I am feeling my lips so soft. मुझे बहुत ज़्यादा सॉफ्ट जो है वो ये फील हो रहे हैं। ये बिल्कुल क्या करते हैं, अगर आपके लिप्स पे थोड़ा टैनिंग भी हो रहा है उसको भी अच्छे से रिमूव कर देंगे और आपको एक बेबी सॉफ्ट लिप्स जो है वो मिल जाएंगे। तो अभी मैंने कर लिया अपना फेस भी वॉश, क्योंकि दस मिनट हो चुके थे और फेस वॉश करने के बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा फ्रेश लग रहा है। और आप भी वीडियो में देख सकते हो मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा ऑलरेडी जो है बेटर लग रही है, ग्लोइंग लग रही है। अगेन मैं एक टिश्यू का ही इस्तेमाल करूँगी अपने फेस को ड्राई करने के लिए। मैं केमिकल पील के दिन जो है बिल्कुल भी जो है टॉवल का इस्तेमाल नहीं करती, क्योंकि टॉवल में मुझे लगता है कहीं ना कहीं जो है वो जर्म्स होते ही हैं। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा मेरा फेस ऑलरेडी क्लीन लग रहा है, ग्लोइंग लग रहा है, एकदम क्लिस्टर क्लियर लग रहा है। और इस बहुत ही ज़्यादा मैं सॉफ्ट फील कर रही थी, मेरा फेस जो है बिल्कुल सॉफ्ट था टच करने के लिए। तो अभी क्या करना है, अभी पोस्ट chemical peel केयर करना भी उतना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, which is a hydrating part. तो आप जो है आप बेसिकली आपको कोई भी हाइड्रेटिंग सीरम्स या टोनर का इस्तेमाल करना है। उप्स, ये जो प्रोडक्ट लगाते हैं गिर गया, ये है कॉसरॉक्स का स्नेल म्यूसिन एसेंस। तो जो डायरेक्ट फेस वॉश करने के बाद मैं इसको अप्लाई करती हूँ ऑन द डैम्प स्किन।
तो मैं आपको बता दूँ, ये मैं कुछ एक महीने से इस्तेमाल कर रही हूँ, तो इसका रिव्यू मैं जल्द ही शेयर करूँगी, लेकिन अभी नहीं। पहले मैं अच्छे खासे दिन के लिए इसको यूज़ कर लूँ, करीब करीब दो से तीन मंथ के लिए, उसके बाद ही मैं अपना ऑनेस्ट रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूँ। लेकिन फ़िलहाल मैं इतना बता दूँ, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि स्किन को एक्चुअली मैं सच में बहुत हाइड्रेट करके रखता है और एक नेचुरल ग्लो भी प्रोवाइड करता है। अभी के लिए इतना ही, बाकी फुल रिव्यू वीडियो इसका अलग से आएगा मेरे चैनल पे। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe and like my video and also share my video to your friends. तो जो प्रोडक्ट बच जाता है मैं उसको अपने नेक में इस्तेमाल करती हूँ। आप देख सकते हैं ऑलरेडी मेरी स्किन कितनी ग्लोइंग लग रही है। उसके बाद मैं सेकंड हाइड्रेटिंग सीरम यूज़ करूँगी which is hyaluronic acid and this is from the brand Be Minimalist. तो ये मुझे बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग लगता है, मेरी स्किन को बहुत ज़्यादा प्लम्प बना देता है। कंसिस्टेंसी में ये थोड़ा सा थिक है, बिल्कुल लिक्विड ही नहीं है। एक्चुअली एसेंस की जो वो थी कंसिस्टेंसी थी उसी का ही है। तो मैं इसकी थ्री ड्रॉप्स लेती हूँ, अपने पूरे फेस पे इसको अच्छे से मसाज कर देती हूँ ताकि ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और जब तक ये एब्जॉर्ब नहीं होता तब तक मैं इसको हल्के हाथों से मसाज करती रहती हूँ, लेकिन थोड़े टाइम में ये भी अच्छे से जो है वो एब्जॉर्ब हो जाता है। तो chemical peeling करने के बाद बहुत सारे लोग जो है वो इस पोस्ट केयर को नहीं करते हैं, जिससे उनको मैक्सिमम बेनिफिट्स जो है नहीं मिलते हैं और उनकी स्किन इरिटेट भी रहती है। लेकिन ऐसे हाइड्रेट रख के जो है आपकी स्किन जस्ट ग्लो करेगी और बिल्कुल भी आपको इरिटेशन जो है ये नहीं फील होगी या रेडनेस जो है वो नहीं फील होगी। This is my natural skin without any filter which is much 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 better. ये पहले कभी भी ऐसी नहीं थी, मैंने खुद की मेहनत से इसको ऐसा बनाया, अच्छे से इसकी टेक केयर करी, प्रॉपर वे में chemical peeling किया and now this is at this stage. अभी भी ये बिल्कुल परफेक्ट नहीं है, लेकिन ये मेरी पुरानी स्किन से तो मच बेटर है। लास्ट स्टेप आता है use of moisturiser and make sure कि आप सेरामाइड मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करें, क्योंकि सेरामाइड्स क्या करते हैं, जो भी हमने हाइड्रेटिंग सीरम्स लगाए हैं या जो भी वाटर कंटेंट हमारी स्किन में है उसको मॉइस्चर को लॉक करके रखता है, तो जिससे स्किन जो है बिल्कुल ड्राई नहीं रहती, हाइड्रेट रहती है थ्रू आउट द नाइट. और सुबह जब आप उठते हो ना, एकदम प्लम्प, एकदम ग्लोइंग, एकदम हाइड्रेटिंग एंड नरिशिंग स्किन के साथ उठते हो, जिससे आपको खुद को ही बहुत अच्छा फील हो जाता है। तो ये अच्छे से मसाज करने के बाद लास्ट स्टेप रहता है use of moisturiser on lips. तो यहाँ मैं वैसलीन लिप थेरेपी का यूज़ कर रही हूँ which is also my one of my favourite lip balm. तो नाइट टाइम में इसको लगाती हूँ एज अ लिप मास्क। ये लिप्स को काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेट करके रखता है। सो, यहाँ पे chemical peeling होती है ख़त्म। तो आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी। तो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को डेफिनेटली लाइक करके जाना।
And this is my real review about the chemical exfoliation. और आप देख सकते हैं केमिकल पील करने के बाद नेचुरल ग्लो जो है वो कितना ज़्यादा आ गया है। ऐसा लग रहा है मैंने कोई हाइलाइटर लगा रखा है, लेकिन जो बिल्कुल भी सच नहीं है। तो अभी नाइट टाइम हो गया, अभी मैं करती हूँ सोने की तैयारी। तो गाइज़ अगर आपको मेरा वीकली स्किन केयर रूटीन देखना है कि मैंने कैसे डिवाइड किया हुआ है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। मैं टाइम निकाल के ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगी। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, मिलेंगे अगली वीडियो में। Take care.